जैसे कि बताया आपने कि मैं तो इंजीनियर था, आईआईटी बॉम्बे का सेकंड बैच, लेकिन सभी इंजीनियरों का ध्येय लक्ष्य होता है एमआईटी में पढ़ने का,
हम्म।
जी।
क्योंकि एमआईटी जो है विश्व की सर्वोत्तम नंबर वन टेक्निकल इंस्टीट्यूट है और सबकी सपना होता है कि जाके वहाँ पढ़े।
हम्म। हम्म।
एमआईटी ने सत्तर अस्सी नोबेल लॉरिएट क्रिएट किए हैं।
वाओ, अमेजिंग।
हाँ, अमेजिंग अमेजिंग इंस्टीट्यूट।
अमेजिंग।
और भगवान की इच्छा थी, एडमिशन मिल गया मुझको,
हम्म।
लेकिन मुझको इंजीनियरिंग नहीं करना था, मुझको एमबीए करना था।
हम्म।
हं.
ओके।
उस वक्त इंडिया में एमबीए कोई समझता ही नहीं था, ही नहीं।
हम्म, था ही नहीं।
तो एडमिशन मिला तो मैं गया एमबीए करने के लिए और वहाँ मैं मुलाकात हुई मेरी प्रोफेसर डोनाल्ड कैरल के साथ और मैं उनका असिस्टेंट भी बन गया और वो कंप्यूटर में थे।
हम्म। हम्म हम्म।
तो उनसे जो शिक्षा मिली और जो उनसे जो प्रोत्साहन मिली, और वो लेबोरेटरी थी एक जो बोलते हैं प्रोजेक्ट मैक, जो कि उस वक्त विश्व की नंबर वन सॉफ्टवेयर लेबोरेटरी थी, वहाँ तीन साल काम करने का मौका मिला मुझे।
हम्म हम्म। हम्म।
तो उससे प्रोत्साहन से और शिक्षा से मेरी ये इच्छा हुई कि हिंदुस्तान में भी कुछ करना चाहिए।
हम्म। हम्म हम्म।
तो ये बिगिनिंग थी उसकी।
खरंच अ, सरांचा खूप प्रेरणादायी प्रवास आहे. ज्या काळात भारतात कम्प्युटरही नव्हते किंवा सॉफ्टवेअरचा अंशही नव्हता, त्या काळात सरांनी अमेरिकेसारख्या देशात जाऊन शिक्षण घेतलं आणि त्यांची शिक्षा इथे भारतात येऊन रुजवली आणि टी सी एस सारख्या बलाढ्य कंपनीत आपल्या नावाची स्वतःची एक वीट रोवली. ही आपल्या सगळ्यांसाठी खूप अभिमानाची बाब आहे. सर, या सगळ्यासाठी खरंच खूप खूप धन्यवाद.
ये आपके प्रोफाइल में सॉफ्टवेयर सॉफ्टवेयर सॉफ्टवेयर, फिर सडनली फोर्ड मोटर कंपनी कहाँ से आ जाती है? उससे क्या आपका कंसर्न था?
जी, एमआईटी में जब मैं एमबीए कर रहा था, मेरा रैंक नंबर वन था वहाँ भी।
ओके।
उनको कैसे पता चला पता नहीं, उनका निमंत्रण आया कि आप बताइए हम कंप्यूटर को कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं कार बनाने में।
यूज़ करें। ओके।
हो.
तो जब ये इनविटेशन आया तो मैंने कहा हाँ, why not.
हम्म।
उस वक्त फोर्ड और जीएम दुनिया की दो सबसे बड़ी कंपनी थी।
राइट। यही दो थे। हम्म।
तो मैं हर महीने एक हफ्ते तक फोर्ड में रहता था और उनको बताया कि कंप्यूटर से क्या कर सकते हैं।
हम्म। अच्छा। हम्म।
तो उससे मेरे पीएचडी में भी काम में आया।
हम्म।
जो काम मैंने फोर्ड में किया उसका जो मटेरियल था, जो अनुभव प्राप्त हुआ मुझे, वो मेरे पीएचडी में भी काम में आया।
हम्म। या यस, वेरी गुड.
तो जो फोर्ड मोटर में गाड़ी बनाने का नहीं मैं कर रहा था, मैं उनको बता रहा था कि कंप्यूटर कैसे इस्तेमाल किया जा सकता है।
Application, application. हम्म, हम्म।
आउट ऑफ क्युरिओसिटी मी सरांना विचारणार आहे की जसं तुम्ही सांगितलं की तुम्ही फोर्ड मोटार कंपनीचे सल्लागार होतात, तर तुम्हालाही कधी अ, गाडी चालवण्याची इच्छा किंवा आवड किंवा गाडी चालवण्याप्रती तुम्ही खूप पॅशनेट असं वगैरे काही होतं किंवा तुमची फेवरेट कार कुठली आहे असं तुम्ही आमच्या रसिकांना सांगू शकता का?
नहीं, नहीं, गाड़ी तो मैं 18 साल की उम्र से चलाता हूँ और फैमिली के पास कई गाड़ियाँ थी। अमेरिका में जब मैं विद्यार्थी था तो भी गाड़ी थी
हम्म।
और आपको विश्वास नहीं होगा, लास्ट में वहाँ भी मेरे पास एक कैडलैक थी।
वाह!
हम्म, हम्म।
<laughs> सेकेंड हैंड कार थी, लेकिन फिर भी कैडलैक थी।
हम्म।
और गाड़ी चलाने में मुझको रुचि होती है।
हम्म.
अब तो मैं 4-5 साल से नहीं चलाता हूँ कि मेरी उम्र 80 साल से ऊपर हो गई, लेकिन गाड़ी चलाने का हमेशा शौक था मुझको।
शौक रहा है. जी.
अनदर ट्विस्ट, अभी है ना, आप सॉफ्टवेयर से मोटर कंपनी में चले गए, अब मोटर कंपनी से आप एसबीआई में कैसे चले गए? स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ना, वही है ना ये, तो
जी.
जब
कहाँ से कहाँ जंप कर रहे हैं?
नहीं, नहीं, एसबीआई को ज्वाइन नहीं किया मैंने।
हम्म, कंसल्टेंट।
जब मैंने टाटा को छोड़ा
हम्म,
तब वो भी कंप्यूटर का सोच रहे थे, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया।
okay,
सब उस वक्त कंप्यूटर इतना व्यापित नहीं था, हाँ, फैशन नहीं था।
चल रहा था, दैट फैशन। हम्म,
तो उनका निमंत्रण आया कि आप बताइए हम कंप्यूटर से क्या कर सकते हैं।
हम्म, हम्म,
तो जब उनका आया और सबसे बड़ी बैंक थी इंडिया की उस वक्त, तो मैंने उसको मंजूर किया।
हम्म, अभी भी है, है?
अभी भी शायद है, हाँ, शायद अभी भी है शायद।
शायद, ओके, ओके।
तो मैंने मंजूर किया और 2 साल तक उनको मैंने बताया कि कंप्यूटर से बैंकिंग में क्या हो सकता है, क्या किया जा सकता है।
हम्म,
तो भी मुझको भी लर्निंग मिली, मुझको भी शिक्षा प्राप्त हुई उस पर, उनको भी कुछ प्राप्त हुआ होगा।
हम्म, यस,
हाँ, तो that was it's all with computers, it's not with banking.
yes, Correct.
So what computers can do, computer से क्या किया जा सकता है गाड़ी बनाने में, बैंकिंग में वगैरह।
हम्म, एक्चुअली है ना, तो वो बोलते हैं ना, person at the right time at the right place. अब वो था आपके साथ कि आप थे एक्सपर्ट कंप्यूटर के और कंप्यूटर एक्सप्लोर हो रहा था, तो उससे आपको कितने ओपनिंग्स मिल गई।
येस, येस, ॲब्सोल्युटली. जी.
That is what happened. But आपने एक आदमी है जिसने वो सब चीज़ को कैप्चर करा, not many people like you.
Well, it's a वक्त वक्त का है, कंप्यूटर का वक्त शुरू हुआ था उस वक्त,
हम्म। वही बोल रहा हूँ, right person at the right place.
right person at the right time.
Hmm.
उस वक्त लोगों को ज्ञान नहीं था कंप्यूटर क्या होता है, क्या किया जा सकता है।
हम्म। यस।
और चांस की बात है, मैं आया अमेरिका से पढ़ के तो मुझको चांस मिला, मैंने उसका इस्तेमाल किया, सबको ही फ़ायदा हुआ, देश को फ़ायदा हुआ, टाटास को फ़ायदा हुआ, फोर्ड को फ़ायदा हुआ, स्टेट बैंक को फ़ायदा हुआ, everybody benefited.
हम्म। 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 Everybody concerned benefited.
तो I been very fortunate, very lucky.
Yes. Luck से ज़्यादा कुछ आपका ब्रेन पावर भी था उसमें, आपकी इच्छा भी थी करने की, उसी से तो होता है।
ईश्वर की देन है।
वो भी है, वो भी चाहिए।
<laughs> ईश्वर की देन है।
यस। सो datamatics की जर्नी क्या है?
चूंकि मैं बिजनेस फैमिली से हूँ और व्या-, व्यापार जो है, इंडस्ट्री जो है, खून में बहता है।
हम्म।
तो वैसे तो बहुत कम उम्र में मैं टाटा का चीफ एग्जीक्यूटिव हो गया था,
हम्म।
लेकिन अंदर से हमेशा इच्छा थी कि खुद का कुछ करना चाहिए।
हम्म।
तो इसलिए सन 75 में हम लोगों ने एक कंपनी स्टार्ट की। 10 ही एम्प्लॉय थे, बहुत छोटे रूप में स्टार्ट करी थी और काफ़ी कठिनाई भी पेश आई थी, इतना आसान नहीं था।
हम्म। हम्म।
आ, उस वक्त पी फंड नहीं थे,
सॉरी।
हां.
हम्म।
वेंचर कैपिटल नहीं था,
हं, हं.
हम्म।
मेरे जेब में इतना रुपया नहीं था।
हम्म।
<laughs> तो मुश्किलें तो थी, लेकिन धीरे धीरे बढ़ता गया और भगवान की देन है।
हं. हं, हं.
हम्म।
और मेरे लड़के भी अब काम कर रहे हैं, उन सबका साथ रहा, क्लाइंट्स मिले, बढ़ता गया,
हम्म। हम्म।
हं.
अच्छा हो गया।
वेरी गुड।
अ, जसं तुम्ही आता सांगितलत की तुम्हाला अडचणी आल्या तुमचं स्वतःचं सुरुवात करताना, तर तुम्ही अ, रसिकांना, युवा पिढीला काय सांगाल की अडचणीवर मात कशी करायची?
आता काय, आता जरा इझी आहे,
हं.
कारण काय की आता बँक पण पैसे देतात,
हो.
पी फंड्स आहे तो पैसे पाहिजे ते पण देतात, व्हेंचर कॅपिटल पण आहे ते पण पैसे देतात.
हं, हं. बरोबर. हं, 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 हं.
ते टाईमला काहीच नव्हतं.
हो. हं.
तर आता मी सांगते स्टुडंटला, एक तो एज्युकेशन पाहिजे, शिक्षा पाहिजे.
हं, हं. हं. येस. बरोबर.
You must be well educated.
Yes.
तो एजुकेशन करा, जितना हो सके करिए.
हं.
उसके बाद में अंदरूनी जो इच्छा हो, पैशन जिसको बोलते हैं,
जी.
वो काम करो।
वो काम करेगी. तो पैशन को छोड़िए मत आप, जो आपका पैशन है वो करिए.
हं.
और लास्टली परसिस्टेंस, माने चूकिए मत, करते रहिए और सफलता प्राप्त होगी।
येस. हं.
अगर आपका एजुकेशन होगा, अंदरूनी इच्छा होगी और आप करते रहेंगे तो सफलता प्राप्त होगी।
आपल्या युवांसाठी खूप सुंदर मूलमंत्र दिला आहे सरांनी. एज्युकेशन, पॅशन आणि कन्सिस्टन्सी याला धरून जर आपण चालत राहिलो तर सक्सेस नक्कीच निश्चितच आपल्या हातात आहे.
हम्म, फैक्ट है। आप एमआईटी में प्रोफेसर थे, तो वो कैसे आया, क्यों बन गए?
वो चांस की बात थी। मैंने स्टैटिस्टिकल डिसीजन थियरी एक विषय है जो पढ़ा था और उसके प्रोफेसर थे प्रोफेसर हावर्ड।
हम्म, हम्म।
उनका अचानक स्टैनफोर्ड में अपॉइंटमेंट हो गया, तो उन्होंने निर्णय लिया कि वो स्टैनफोर्ड एक दो वर्ष के लिए जाएंगे और वो विषय अगले साल पढ़ाना था
हम्म। हम्म। हम्म।
हं.
और कोई था नहीं,
अच्छा।
तो उन्होंने मुझको चुना कि ये लड़का पढ़ा सकता है।
हम्म। हम्म।
तो उन्होंने रिक्वेस्ट किया, क्या तुम पढ़ाओगे?
हम्म।
तो मैं एमबीए कर रहा था उस वक्त, प्रोफेसर नहीं था।
अच्छा।
तो उनका निमंत्रण आया कि नहीं ललित, आप इस विषय को पढ़ाइए, क्यों मैं जा रहा हूँ।
हम्म।
तो मैंने स्वीकार किया उसको और मैंने एक साल तक वो विषय पढ़ाया।
मेरे ख्याल से अगर मैं मिस्टेकन नहीं हूँ तो जब आपने ये असाइनमेंट लिया, आप अपने स्टूडेंट्स से छोटे थे। जो आपके स्टूडेंट्स थे इसमें, उससे आप छोटे थे उम्र में, ऐसा कुछ मुझे याद पड़ रहा है।
<laughs> नहीं, आप सही बोल रहे हैं कि नॉर्मली एमबीए करने के लिए दो, दो साल लगते हैं, उसके बाद उसके पहले तीन चार साल का एक्सपीरियंस चाहिए
इतने साल लगते हैं, थ्री या
कि लेकिन चूंकि मैं अच्छा विद्यार्थी था, आईआईटी में भी जो फाइनल ईयर था उसमें भी मेरा प्रथम स्थान था, तो उन्होंने वेव किया वो।
हम्म। हम्म, टॉप। हम्म। ओ, इसके लिए
हं.
तो मैं एमआईटी में एडमिशन हुआ without any work experience.
Okay, too good.
तो जो मेरे शिक्षा में थे, क्लास में थे एमआईटी में, मैं शायद, शायद सबसे कम उम्र में था।
हम्म। एग्जैक्टली।
<laughs>
स्वतः आपल्यापेक्षा मोठ्या विद्यार्थ्यांनाही त्यांनी शिकवलंय. शिकवण्याहून तुम्हाला विचारावंसं वाटतं की तुम्ही व्यवसायाव्यतिरिक्त शिक्षण या क्षेत्रातही खूप कार्यरत आहात. सद्यस्थितीत तुम्ही मुंबई विद्यापीठाच्या सल्लागार समितीतही आहात. तुम्हाला काय वाटतं की विद्यार्थ्यांनी कुठल्या दिशेने व्यवसाय या क्षेत्रात पावलं उचलली पाहिजेत?
सी, विद्यार्थी भविष्य है।
जी.
हिंदुस्तान का भविष्य आज का जो स्टूडेंट है, विद्यार्थी वो ही है। तो इसलिए उनको तो पालना पड़ता है और पालना भी चाहिए।
जी. हं, हं.
जैसे कि मैंने कईयों को कहा, आज की जो सबसे बड़ी कंपनीज हैं,
हं, हं.
आप माइक्रोसॉफ्ट ले लीजिए, एप्पल ले लीजिए, गूगल ले लीजिए, सब शुरू की विद्यार्थियों ने।
जी. हं, हं. जी.
और 50 साल पहले ये थी नहीं, कंपनी नहीं थी।
हं. हं, हं, हं.
उस वक्त कंपनी थी United State Steel,
हम्म।
Yes.
General Motors, Ford Motor Company, विश्व की सबसे बड़ी कंपनी थी।
जी और
अब इनका नाम ही नहीं है। अब ये जो है, तो विद्यार्थियों को तो पालना पड़ता है और पालना भी चाहिए और हमारा कर्तव्य है कि उनको प्रोत्साहन दे।
जी. हं, हं, हं. जी.
तो मेरी हमेशा इच्छा रही शुरुआत से कि विद्यार्थियों को असिस्ट करना चाहिए, हेल्प करना चाहिए।
हम्म। ठीक। एनकरेज।
इसलिए बॉम्बे यूनिवर्सिटी का भी जो निमंत्रण आया कि जो वो एडवाइजरी बोर्ड बनाना चाहते थे वो,
हं, हं. जी.
हम्म हम्म।
हं, हं.
उसमें हमारे तीन लोग हैं, रतन टाटा है, अनिल काकोडकर जो एटॉमिक एनर्जी के चेयरमैन थे वो है,
जी. हं, हं.
हम्म।
और मैं हूँ,
वाओ, अमेजिंग।
और साढ़े छः सौ कॉलेजेस हैं। तो मैंने वो स्वीकार किया कि मुझको लगा कि मैं कुछ प्रदान कर सकूं, कुछ कह सकूं, कुछ बता सकूं,
हम्म। हम्म। कंट्रीब्यूशन कर सको।
हं.
आ, कुछ इन्फ्लुएंस कर सकूं। तो मेरी हमेशा इच्छा रही उस दिशा में कि विद्यार्थियों के लिए कुछ करना चाहिए।
हम्म।
जी. अ, ललित सर, तुम्ही दोन हजार पंधरा सोळा साली इंडो अमेरिकन चेंबर ऑफ कॉमर्सचे राष्ट्रीय अध्यक्ष म्हणून कार्यभार पाहिलाय. तर मला असं विचारायचं होतं की तुम्ही थोडक्यात आमच्या रसिकांना सांगू शकता का की चेंबर ऑफ कॉमर्स म्हणजे नेमकं काय आणि ते कशा प्रकारे काम करत असतं?
सी, त्यांचे फुल फॉर्म आहे chamber of commerce and industry.
Okay.
यांचे सदस्य जे आहे, आहे मेंबर जे आहे, हे सगळं कंपनी असतात.
हं, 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 हं.
All companies are members.
Okay.
So it gives you an opportunity, it gives you an ability to talk to जो बिजनेस एंड इंडस्ट्री है। इसमें ये भी अवसर मिलता है कि सरकार के बात कर सकते हैं हम लोग, क्योंकि जो सरकार जो है, सभी सरकार, वो मेरी और आपकी नहीं बात सुनता है, सरकार चेंबर की बात सुनता है, क्योंकि चेंबर के हजारों सदस्य कंपनीज होती हैं, तो उनकी जो आवाज़ होती है वो कान तक उनके पहुंचती है।
जी. जी. हं, हं. पहुंच जाती है. हं, हं.
तो मुझको मौका मिला इंडो अमेरिकन चेंबर का प्रेसिडेंट बनने के लिए। अब मेरी हमेशा भावना थी कि अमेरिका से हम लोगों को समझौता करना ही चाहिए, क्योंकि देश का प्रथम, वर्ल्ड का प्रथम देश आज भी अमेरिका है।
जी. जी.
तो उनसे कुछ सीखने को मिलेगा, उनसे बिजनेस करने को मिलेगा, और ये अवसर मिला कि मैं अगर चेंबर का प्रेसिडेंट हूँ तो मैं कुछ प्रदान कर सकता हूँ।
सही.
तो मैंने एक साल तक वो निभाई और उस साल में सबसे ज़्यादा एक्टिविटी उस चेंबर की फॉर्चुनेटली जब मैं अध्यक्ष था, था।
हं, हं.
हं, हं.
तो काफ़ी फ़ायदा मिला अमेरिका जाने।
हं, हं.
वैसे भी जाता रहता हूँ मैं,
हं.
हम्म।
सौ बार गया हुआ हूँ अमेरिका, कोई नई बात नहीं थी, लेकिन ये अलग दिशा थी
हम्म।
हं.
कि हम लोग मिल के क्या कर सकते हैं।
पर्पस अलग था जाने का।
हाँ, how can we take it forward.
Hmm.
And अब दिशा ठीक है, आप देखिएगा हम लोग अब अमेरिका की तरफ तो नहीं बोलूँगा, लेकिन जो अब आज की सरकार है सभी देशों से मिलके काम कर रही है।
हम्म।
आप देखिए ना,
यस।
जी.
अब ये मिडिल ईस्ट में मंदिर बन गया,
हम्म।
जी.
बड़ी अनोखी बात है ना।
अनोखी बात।
हं, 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 हं.
अमेरिका से बिजनेस कर रहे हैं, रशिया से कर रहे हैं।
हम्म।
जी.
तो ये आज की सरकार समझ रही है कि हमको अगर विश्व में जीना है तो सबके साथ मिलके काम करना चाहिए।
हम्म। हम्म।
जी.
तो ये मौका मिला मुझको इंडो अमेरिकन चेंबर में।
राइट।
हं, हं, हं.
हाँ, बहुत शिक्षा भी मिली मुझको और बहुत देने का भी अवसर मिला मुझको।
हम्म।
अरे वाह!
वो तो काम करो तो शिक्षा तो अपना भी प्राप्त हो जाती है, क्यों करने के लिए सीखना पड़ता है और वो करने से सीखते हैं, तो वो बेस्ट ही काम है।
सही बात, सही, सही बात, आप बिल्कुल ठीक बोल रहे हैं।
हम्म। आपने इतना जो रास्ता चुना है, सीखा है, करा है, क्या-क्या मेजर अर्निंग हुई, लर्निंग और मेजर डिफिकल्टीज क्या है आपको ये सब करने से? जो आप हर चीज़ से आप लीड कर रहे थे, पर जो लीड करता है वो, वो रास्ता भी अपना ही बनाता है, तो आपने क्या हुआ, क्या चैलेंजेस आए?
सर, जब मैंने शुरुआत की, हिंदुस्तान में सरकार के कंट्रोल बहुत ज़्यादा थी।
हम्म।
अब काफ़ी छूट है, अब काफ़ी छूट है।
रिलैक्स हो गया है।
तो उस वक्त तो सब चीज़ के लिए गवर्नमेंट की परमिशन चाहिए थी
हम्म।
हं.
और इससे रुकावट आई हिंदुस्तान के आगे बढ़ने में, है ना।
ग्रोथ में।
अब काफ़ी और भी तय करना है, अभी तक कंप्लीट नहीं हुआ है, जिसको बोलते हैं ease of doing business.
हम्म। हम्म।
या.
एम्प्लॉयमेंट चाहिए तो बिजनेस ही दे सकती है, इकोनॉमिक डेवलपमेंट है बिजनेस कर सकती है, तो बिजनेस को तो प्रोत्साहन
हम्म। करना ही है।
देना ही चाहिए.
देना ही चाहिए।
हम्म।
और मुझको लग रहा है कि आज जो है उसकी दिशा बिल्कुल सही है कि हम लोगों को इनको बढ़ावा देना है और इनके जरिए हमको आगे बढ़ना है।
हम्म। हम्म।
मैं तो हमेशा बोलता हूँ, भगवान ने हिंदुस्तान को सब कुछ दिया है, ज़मीन दी है, नदियाँ दी है, क्लाइमेट दी है, अच्छे से अच्छे ब्रेन दिए हैं।
हम्म। ब्रेन
आप सीईओ देखिए, सब सीईओ बड़े-बड़े कंपनी के हिंदुस्तानी हैं।
वर्ल्ड के।
जी.
हम्म।
आप देखिए, मुझको तो ये सुनने में आता है कि अमेरिका में वो हिंदुस्तानियों को खोज रहे हैं कि ऐसा कोई आदमी मिले जो कि हमारा चीफ एग्जीक्यूटिव बन जाए।
हम्म। सीईओ बन जाए। हम्म।
<laughs>
सही बात है।
तो मुझको तो लग रहा है कि दिशा बिल्कुल ठीक है और मोदी जी बोलते हैं कि हम तीन नंबर पहुंचेंगे।
हम्म। हम्म।
मेरी तो इच्छा है कि नंबर वन पे पहुंचे हम लोग। फिर से we should be the world's largest economic power,
Number 1.
Yes, वो भी, वो भी टाइम आएगा।
Yes, we will surely.
वो भी आएगा।
उसमें सिर्फ प्रॉब्लम इतना है कि अमेरिका सबसे बहुत ज़्यादा आगे है, बाकी सब कंट्रीज को अपन कवर कर लेंगे, अमेरिका को करना टाइम लगेगा, तो वो और भी आगे भी बढ़ते ही जा रहे हैं, दौड़ते जा रहे हैं।
<laughs> विकास जी, ढाई सौ साल पहले, not long ago, 1750, we were the number one in the world, है ना।
Let's hope. Hmm. India was the biggest. India was, yes we were.
तो पीछे हो गए कई कारण से, उसका वो अलग विषय है।
हाँ, ये कवर हो जाएगा।
लेकिन आ, मोदी जी बोलते हैं 2047 में will be a developed country.
Hmm.
I would give it another 50 years, 2097 will become the number one country.
Is number 1. Amazing.
<laughs>
आता आपली चर्चा होतेच आहे म्हणून विचारते. जसं तुम्ही सांगितलं की तुम्ही अमेरिकेला जाणं येणं करत असता, तुम्ही तिथे शिकलेले आहात, तुम्हाला त्या कल्चरची जाण आहे. तर मला असं विचारायचं आहे की अमेरिकेच्या तुलनेत भारतात स्वनिर्मित कंपन्या तयार होण्यासाठी भारताला कुठल्या स्टेप्स घेणं गरजेचं आहे जेणेकरून आपण अमेरिकेच्या रांगेत पोहोचू शकू, जसं आपण आता चर्चा करत होतो?
अमेरिका की तारीफ क्या है आप देखिए, एक तो वो एक ही देश है जो कि जो सभी अमेरिका में हैं वो सब और देशों से आए हुए हैं।
हं, हं.
हम्म.
ये एक ही देश ऐसा है। अमेरिकन तो इंडियन थे, वो तो गए चले गए।
हम्म. हम्म.
जी, जी.
Red Indians.
कोई ब्रिटिश है, कोई तो जर्मन है, तो कोई चाइनीज है, तो कोई इंडियन है, तो कोई कोरियन है, लेकिन उन्होंने सबका संगठन किया हुआ है।
हम्म.
और जो बड़े से बड़े ब्रेन है, आइंस्टाइन जर्मन था
हं.
हम्म.
एग्जाम्पल, वॉन ब्रॉन जिसके रॉकेट बनाए जर्मन था, माइक्रोसॉफ्ट का जो चीफ एग्जीक्यूटिव है नडेला हिंदुस्तानी है,
हम्म. हम्म.
हं.
है ना। तो हम लोगों को सबको मिलकर काम करना है।
हम्म.
तो ये कुछ सीखने को मिला कि संभव है, संभव है। तो हम हिंदुस्तानी सब एक होकर एक दिशा में चलें तो सब कुछ प्राप्त हो सकता है,
हम्म.
वाह!
क्या नहीं कर सकते।
हं.
तो सबसे अब ज्ञानी तो नहीं बोलूँगा, लेकिन मोटिवेटेड जो हैं हिंदुस्तानी, और सब जहाँ भी दूसरे जाते हैं, आज भी अमेरिका में सबसे ज़्यादा पर कैपिटा इनकम हिंदुस्तानियों की है, more than Jews, more than Chinese, more than, सबसे आगे है।
हम्म. इंडियंस की है। हम्म. yes, सबको है ना, सबको आगे कर दिया, सबसे आगे निकल गए, सब इंडियंस हैं।
और डॉक्टर भी वन थर्ड या वन फोर्थ हिंदुस्तानी है।
हं.
तो इस देश ने भगवान की देन है, तो हम लोगों को दिमाग दिया है, दिल दिया है, तो क्या नहीं कर सकते हैं।
हम्म. हम्म.
येस.
इस सब प्रोत्साहन होना चाहिए, सरकार को सबको आगे बढ़ना चाहिए कि बढ़िए आप,
यस,
हं.
रुकिए मत, चाहिए, क्या नहीं कर सकते।
सही बात।
मंडळी, ललित सर खूप सुंदर पद्धतीने सांगतात आहे एकजुटीचं महत्त्व. तुम्हाला सांगावंसं वाटतं की रतन टाटा म्हणतात की जर तुम्हाला जलद फास्ट गतीने काम करायचं असेल तर तुम्ही एकटे काम करा, पण जर तुम्हाला दूरपर्यंत त्या बिंदूपर्यंत काम करायचं असेल तर एकजुटीने काम करा. आपल्याला जर देशात जगात नंबर वन व्हायचं असेल तर आपल्याला एकजूट होण्याची गरज आहे. बरोबर?
एकदम।
हं.
आपने रतन टाटा का मेंशन करा,
जी.
कई सालों से ऐसा लगता था कि टाटास पीछे हो रहे हैं, लेकिन अभी कल का न्यूज़ देखिए, ट्वेंटी लाख करोड़ का वर्थ हो गया उनका।
हां.
वो ऐसा शांति से काम करते हैं, चुपचाप से करते हैं, लोगों को पता ही नहीं चलता कि कब आगे निकल गए।
जी, जी, जी.
It's a massive amount, twenty lakh crore.
हं. Sir तुमचं खूप खूप धन्यवाद की तुम्ही येथे आलात आणि रसिकांना खूप सुंदर गोष्टी सांगितल्यात, त्यांना प्रोत्साहित करण्याच्या गोष्टी सांगितल्यात. परत एकदा धन्यवाद. मंडळी, तुम्हाला एक सांगावंसं वाटतं की ज्या गोष्टी सच्च्या आहेत, महान आहेत, शुद्ध आहेत, सुंदर आहेत, त्या शुभ आहेत. सदाचार, सद्वर्तन, सद्गुण आणि कौतुकास्पद गोष्टींचा नक्की विचार करा. यासोबतच मी अंजली टाले तुम्हा सर्वांची रजा घेते. पुन्हा भेटूया लवकरच. धन्यवाद.
धन्यवाद।
यत्न करावे,
कर्म करावे,
निर्धाराने लढत राहावे,
संकटांची करुनी संधी, शिखर पेलले स्कंधी.
कधी आशा कधी निराशा ध्येय सोडले आम्ही, असे घडलो आम्ही, Ase Ghadlo आम्ही, Ase Ghadlo आम्ही, Ase Ghadlo आम्ही, Ase Ghadlo आम्ही.
Ase Ghadlo
सह्याद्री वाहिनी प्रत्येक घरासाठी, घरातल्या प्रत्येकासाठी.
नमस्कार. वास्तविकता यशाची कार्यक्रमात मी कोमल गवस आपलं स्वागत करते. देशातल्या प्रत्येक व्यक्तीचा विकास झाला तरच देशाचा विकास होईल हे जाणून प्रत्येक व्यक्तीपर्यंत विकासाची गंगा पोहोचवण्याचा उद्देश केंद्र सरकारनं ठेवला. त्यासाठी विविध योजनाही कार्यान्वित करण्यात आल्या आहेत. या कार्यक्रमाच्या माध्यमातून आपण या योजनांचा नेमका कोणाला कसा लाभ झाला यावर.